मस्ते दोस्तो वेलकम बैक टू आवर चैनल क्रिप्टो माइंडर्स सबसे पहले बात करेंगे दोस्तो बिटकोई के चार्ट की एनलाइज करेंगे बिटकोई के चार्ट को क्या सिनारियो बन रहा है बिटकोई के चार्ट पर बिटकोई एक बार फिर से 40,000 USDT के रिजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पाया है क्या बिटकोई का डाउन ट्रेंड स्टोप हो गया है एनलास्ट में हम बात करेंगे लेटेस्ट क्रिप्टो न्यूज एन अपडेट की अगर आप अमारे चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जलिए स्टार्ट करते हैं आज का अमारा वीडियो फाइनली दोस्तो थ्री मंत के डाउन ट्रेंड और कंसोलिडेशन के बाद बीटीसी ने लास्ट सिक्स डेश से एक स्ट्रोंग अप्ट्रेंड बना रखा है जैसा हमें लास्ट बूल रन में देखने को मिला था ये मूव हमें देखने को मिला है दोस्तो मार्केट में चल रही एक बहुत अच्छी और पोजिटिव न्यूज से जो रिलेटेड थी एमाजोन से जैसे ही एमाजोन से ये न्यूज निकल कर आई कि वो क्रिप्टो असेप्टेंस के बारे में सोच रहे है तब ही से बीटीसी में हमें ये मूव देखने को मिला बट अभी कुछ गंटे पहले ही इस न्यूज से रिलेटेड एक अपडेट है जिसे हम न्यूज सेक्शन में डिसकस करेंगे इसके साथ साथ दोस्तों ये भी चेक करिए जब बिटकॉन में हमें ये ब्रेक आउट देखने को मिला था तब मार्किट से एक बिलियन के राउं शोट लिक्विडेट हुए है जिनको शोट लिक्विडेशन के बारे में नहीं पता उनको बता दूँ नॉर्मली जो इन्वेस्टर मार्किट में बीटीसी को शोट करके बैठे थे इसके साथ साथ आप ये भी देख सकते है ये रिजिस्टेंस और सपोर्ट लाइन कितनी इंपोर्टेंट होती है रेक्रेट्स और इन्वेस्टर दोनों के लिए आप इस बीटीसी के राई से जो क्रिप्टो इन्वेस्टर है उन्हें चैन के साथ मिली होगी और अभी रिकोर्डिंग के टाइम पे बीटीसी 37,000 के उपर ट्रेड कर रहा है जैसा कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताय था बिटकोइन ट्रेड कर रहा था एक डाउन ट्रेंड चैनल में जिसे आप क्लियरली बीटीसी के चार्ट पर देख सकते हैं बट रिसेंटली इसने अपनी डाउन ट्रेंड की जो रिजिस्टेंस लाइन है उसे भी ब्रेक किया है वो भी अच्छे खासे वोल्यूम के साथ और अब कमफर्टेबली रिजिस्टेंस लाइन के उपर ये ट्रेड कर रहा है बट लाइस टाइम की तरह इस बार भी फिर से बिटकोई ने 40,000 USDT की जो रिजिस्टेंस रेंज है उसे ब्रेक नहीं किया है और जैसे ही बीटीसी रिजिस्टेंस रेंज के पास पहुचा वही से इसमें हमें फिर से करेक्शन देखने को मिला है अगर हम टाट पर ये कंसोलिटेशन देखे तो ये 3 मन्द से चल रहा है और बीटीसी में 55% का करेक्शन हमें देखने को मिला है विट्वल मिलाशी से 37% का मैसिव गेन हमें देखने को मिला है अभी हम यह तो क्लियर देख सकते हैं BTC ने एक पोजिटिव ट्रेंड को स्टार्ट किया है इसके साथ साथ जितने भी अल्ट कोईन हैं उनमें भी हमें मैसिव गेन देखने को मिले है बट सबसे इंपोर्टन कोश्चन यह है कि क्या यह मूव इस बार टिक पाएगा या नहीं अगर हम आवरली चार्ट को देखते हैं तो हम देख सकते हैं इस मूव के बाद अभी मार्केट में करेक्शन चल रही है और जैसा कि हम सबी जानते हैं जो रेजिस्टेंस लाइन बिट को इसने ब्रेक किया है वो अब इसका सपोर्ट लाइन बन चुकी है अगर बीटीसी इस सपोर्ट लाइन को रिस्पेक्ट करता है तो हम यह सोच सकते हैं कि यहां से और डाउन ट्रेंट देखने को नहीं मिलेगा यह सपोर्ट लाइन ही नेक्स सबसे इंपोर्टेंट लेवल है वोच करने के लिए अगर आपको लगता है बुलरन फिर से स्टार्ट हो गया है तो कमेंड करके जुरूर बताएं अब बात करते हैं क्रिप्टो से रेलेटेड कुछ लेटेस्ट न्यूज और अप्डेट के बारे में फिर्स्ट न्यूज है दोस्तो Amazon denies rumor plan for bitcoin support दिस्पाइट रेच्टिं रूमर्स, the e-commerce giant will soon support bitcoin payment A spokesperson for Amazon has said the firm is still interested in the crypto space दोस्तो Amazon के spokesperson ने reuters को दिया recent interview में ये deny कर दिया है कि वो bitcoin accept करने के बारे में सोच रहे है उन्होंने इस news को बस एक rumor बताया है बट उन्होंने ये भी कहा है कि Amazon crypto को लेकर still interested है जिसका हम ये meaning निकाल सकते हैं अब भी नहीं तो in future जल्द ही कोई अच्छी update हमें जुरूर देखने को मिलेगी क्योंकि जिस तरह से big financial institutions, business giants, bitcoin में interest दिखा रहे हैं कोई भी इसमें ज्यादा late entry नहीं करना चाहेगा Second news ये दोस्तो एक और big e-commerce giant Shopify से Shopify now support NFT sales starting with Chicago Bulls The e-commerce giant's partners will be able to sell NFTS directly to the fan although it hasn't rolled out all the users just yet Shopify ने stores owners को लाग कर दिया है crypto को लिए और NFTS support provide भी करेगा ये भी एक बहुत अच्छी news है crypto market के लिए बहुत से लोगों ने इस company के नाम नहीं सुना होगा बट ये एक बहुत बड़ी e-commerce company है और American exchange पर listed भी है जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ Shopify एक e-commerce platform है दोस्तों जो दूसरों को easy customization e-commerce platform प्रवाइड करवाता है थर्ड न्यूस है दोस्तों Goldman Sachs file for DeFi ETF tied to public companies The Goldman Sachs innovate DeFi and blockchain equity ETF is more traditional than the proposed crypto ETFs Goldman Sachs ने एक ETF proposed किया है वो भी DeFi ETF DeFi होता है दोस्तों Decentralization Finance और ETF होता है Exchange Traded Fund ये भी एक तरह का investment fund होता है दोस्तों जिसमें कई सारे stocks होता है जैसा mutual fund में होता है but ETF exchanges पर list होते है और इन्हें हम daily basis पर trade भी कर सकते है but mutual fund हम बस end of the day price पर ही purchase कर सकते है last 2-3 month से Goldman Sachs काफी trusted दिख रहा था दोस्तों ETF और DeFi को लेकर Goldman Sachs एक बहुत बड़ी investment banking company है और इतनी बड़ी investment banking से ये news आना एक बहुत ही positive news है crypto market के लिए तो दोस्तों ये था आज का हमारा पूरा वीडियो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो like and share कीजिए इसके साथ अगर आपने मारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो मारे चैनल को जुरूर subscribe करिए Thank you, धन्यवाद झाल को किया ही अगर आपको अगर आप tapi अगर आपको Zu openness now वगर आपको जो बाए्थ